कि चैप्टर 10 में क्या है आपका सर्कल्स सर्कल्स के बारे में बेसिक चीज़ आपको पता ही है रेडियस क्या होता है कोई भी लाइन सेग्मेंट जब हम सेंटर से जॉइन करते हैं सर्कल्स की तरफ ठीक है ट्यक्तर है ठीक है डायमेटर क्या होता है कोई भी लाइन जो सेंटर से पास होके दोनों सर्कल्स को कौनात बारे ठीक है ऑन लॉग गए कांसी होती है कि डायमेटर थीक है लॉंगे सब्रक्रणाइज टॉपिक है वह सीचेंट जेंजेंट थीक है जरे फिग्ट 10.1 में आपको दिखाये होगा है कि तीन फिगर आपको दिखाया है एक तो नाइन है जो बाधर से पास हो रही है लाइन वे जो स्रुक्त कर रही है कि दूसरी फिगर में आपको दिखांगा कि एक लाइन सर्कल के अंदर से पस हो रहरी है वो डो पॉइंट पर इंटर सेट कर रही है सिर्कल को ठीके Tao P Q ही के जिए हूं ठीके Do Aukki तो ये टीन टैप की लाइन स्धेमेंट आपको दिखाएं ये तो आपकी क्या हो गई नौन-etrageting line यानि ये चर्कल को-इंट्रेट करी नहीं रही है ये क्या होगई आपको सर्कल को दो-बडों परियंटर ब्रशाट करा रही है तो इसको आपको बूलेंगे सी्टान उसको हम क्या हो लेंगे और जो दो पैंट पे इंटरसेंट करेंगी उसे सीकेंट clear होगे पिटा और जहां पे वो टेच्च करेंगी उसको क्या हो लेंगे point of contact उसको क्या हो लेंगे point of contact clear now अब इसके बाद देखो page number 207 पे लिखा भी हुए देखो a tangent to a circle is a line that intersects the circle at only one point clear tangent क्या है जो circle को सिर्फ एक point पे touch करती है या intersect करती है clear now अब उसके बाद last line देखो पेटा अब एक point पे कितनी tangents बन सकती है आपको activity के तुरू दिखाय हुए देखो figure 10.3 में clear कि एक point पर हमने tangent आने की खुशिश की तो maximum कितनी tangent बन सकती है एक point पे only one बाकी सारी क्या हो जाएंगी secants हो जाएंगी tangent एक point पे एक ही बनेंगी बाकी सब क्या हो जाएंगी secants clear आगे समझ में देखो आपे लिखा है there is only one tangent data point of the circle clear और circle में points कितने होते हैं infinite infinite तो max total tangents कितनी बन सकती है infinite tangents एक circle पे infinite number of tangents बनाई जा सकती है clear याद रेगा now last line देखो बिटो पे 207 की the tangent to a circle is a special case of the secant अब इस secant और tangent पे अगर हम देखें तो क्या difference है secant दो point पे intercept कर रहा है tangent एक point पे कर रहा है अगर हम secant को दीरे दीरे दूर लाने की कोशिश करें तो क्या होगा ये दोनो points close आते जाएंगे clear और वो finally एक point बन जाएगा आया समझ में तो द्यान से देखो last end में क्या लिखा है tangent to a circle is a special case of the secant where the two end points of its corresponding chords coincide यानि ये जो chord आपकी A भी बन रही है वो दीरे दीरे अगर हम इसको इदर closer लाते जाएं ऐसे ऐसे clear तो ये जो दो points है chords A वो आपस में coincide हो जाएंगे और आपकी tangent बन जाएगी आया समझ में so tangent एक secant का ही special case है जहां पे वो दोनों point आपस में coincide हो रहे है clear हुआ tangent के बारे में बेटा सबको now उसके पाद next page में देखो बेटा page number 208 पे activity 2 में आपको क्या show किया हुआ है कि अगर हम suppose parallel tangents बनाने की कोशिश करें तो maximum कितनी parallel tangents बना सकते हैं two clear suppose आपके circle है यह आपकी एक tangent हो गई अब इसके parallel अगर हम कोई tangent बनाना चाहते हैं clear तो वो आपकी यह बन सकती है जो दूसरे उसके parallel point पे touch कर रही है clear और यह दोनों हमेशा वेटा diametrically opposite होंगे यह क्या होंगे diametrically opposite होंगे ठीक है अगर इसके अदावा और कोई हम बनाने की कोशिश पर रहे line segment तो वो क्या बन जाएगी secant clear यह सारी secant होगी और अगर हम इस point की इधर बनाने की कोशिश करेंगे तो वो non-intersecting line बन जाएगी clear ना तो वो secant होगी और ना ही फिर tangent होगी तो maximum tangents parallel कितनी हो सकती है time पे clear मिटा